फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में बनाएँगे हम लड्डू गोपाल जी के लिए बूलन पगड़ी, कलंगी वाली जो कैप हम बनाते हैं उसको बनाएँगे यहाँ पे। तो इसको बनाना बहुत ही जी, बहुत ही आसान है और बहुत ही सिंपल तरीके से इसको हम आपको बना के बताएँगे। तो बनानी है हमें छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए, पाँच से छः नंबर के लिए। तो आप किसी भी साइज़ में इसको बना सकते हैं। तो जैसे जैसे साइज़ कम होता है ऐसे ऐसे दो फंदे हम कम कर लेते हैं। अब छः को हमें बनाना है, पाँच से छः को। तो इसमें हमने यहाँ पे बनाने के लिए दो कलर लिए हैं। देखिएगा, ये हमारा लाइट ऑरेंज कलर है और यहाँ पे हमारा ये डार्क फ्रोजी कलर है। तो दो कलर से हम इसको बनाएँगे कलंगी वाली कैप को। और दस नंबर की हमने बनाने के लिए सिलाई ली है। तो पाँच से छः के लिए बनाएँगे और फंदे हमने देखिएगा, ये डबल धागे से जो जोड़े वाले फंदे हम डालते हैं, वो वाले फंदे हमने डाले हैं। तो जोड़े वाले फंदे हम इस तरीके से डालते हैं, इस तरीके से। धागा थोड़ा छोटा रह गया है। इस तरीके से एक बार हमसे इस तरीके से नहीं डल पाते, इसको पकड़ के एक फंदे को, एक फंदे को इस तरीके से डालेंगे, इस तरीके से, और दूसरे फंदे को इस तरीके से पलटेंगे, ये इस तरीके से। तो यहाँ पे ये दो फंदे देखिएगा एक ही गांठी में है, तो इनको जोड़े वाले फंदे बोलेंगे। तो निकाल देते हैं दोनों फंदों को। हमने आपको ये फंदा डाल के बताया किस तरीके से इसको डालना है। तो इस तरीके से आते हैं जोड़े वाले फंदे, थोड़ा मोटा मोटा देखिएगा, अच्छा लगता है ये कैप में। तो यहाँ पे हमने फंदे डाले हैं दो, इस वाले फंदे को एक करेंगे काउंट में। तो पहले यहाँ से गिन लेते हैं, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस और एक ये, इसको एक बनाते हैं। तैंतीस फंदे हम डाले हैं इसमें। तो आठ के लिए आप इसमें पैंतीस फंदे डाल लीजिएगा। आठ नंबर के लिए जब बनाओगे तो पैंतीस फंदे की कैप बन के यहाँ पे रेडी अच्छे से हो जाएगी। अब पहले हम बॉर्डर बनाएँगे इसको पूरा इस तरीके से उल्टा उल्टा इस तरीके से। दो फंदे होते हैं इसमें हमारा, देखिएगा। तो एक एक करके बनाएँगे फंदे को यहाँ पे ये इस तरीके से।
ये इस तरीके से। तो दो सिलाई उल्टे तरफ़ से उल्टा और दो सीधे तरफ़ से उल्टा उल्टा। तो बॉर्डर बना लेते हैं पहले हम। दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए बनाएँगे बॉर्डर को। वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो देखिएगा इस तरीके से। ये लास्ट वाला फंदा एक। तो हमने इसको सीधे तरफ़ से उल्टा उल्टा बनाया है। इस तरीके से आता देखिएगा, हम जोड़े वाले फंदे बनाते हैं। तो ये जो हमारा ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और हम सिंगल फंदे डालते हैं सिंगल धागे से तो उसमें ये डिज़ाइन हमारा बन के नहीं आता है। अब इसी तरीके से इसमें हम बाकी तीन सिलाई और बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दो सिलाई बना ली है, एक, दो। और इधर से भी हमारी दो सिलाई बन गई है, एक, दो। अब हम बॉर्डर बना चुके हैं। ऊपर कैप की लंबाई हमें बनानी है तो पहले हम इस तरीके से देखिएगा, सीधा सीधा बनाएँगे इसको और जब उल्टी तरफ़ आएँगे तो ये हम कलर को चेंज कर लेंगे। तो इसको उल्टा सीधा बनाना है। उल्टे तरफ़ से तो पूरा उल्टा उल्टा ही बनाना है और सीधे तरफ़ से उल्टा सीधा दोनों तरफ़, दोनों तरह का बनाना है इसको। ये से इसको पूरा सीधा सीधा बना के और उल्टे तरफ़ से हम इसको कलर को चेंज करेंगे। देखिएगा यहाँ पे हमने ये इतनी लंबाई बना ली, जितना पूरा कैप बनाते हैं उसके बराबर ये हमारी यहाँ पे लंबाई है। जो कैप रेडी बन के जो नॉर्मल हम कैप बनाते हैं उसकी पूरी लंबाई इतनी होती है। तो इतनी लंबाई हमने ऐसे सीधा सीधा इसको यहाँ पे बनाया है, देखिएगा इस तरीके से। अब हम दो बार हमारा सीधा बना है और दो बार उल्टा बना है।
अब इसमें हम ऊपर से घटाई स्टार्ट करेंगे। तो घटाई स्टार्ट करने के लिए हम यहाँ पे पहला फंदा उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। एक, दो, तीन, चार। तो टोटल हमारे पाँच फंदे यहाँ पे हो गए हैं। अब हम धागे को पीछे कर लेंगे और तीन फंदों को हम एक साथ इस तरीके से जैसे गले की जो हम फली बनाते हैं, बॉर्डर बनाते समय, उसी तरीके से तीन फंदों को यहाँ पे एक साथ बनाएँगे इस तरीके से। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और फिर से एक, दो, तीन, चार चार फंदे बना लिए उल्टे। अब धागा फिर से पीछे करेंगे, फिर तीन फंदों को यहाँ पे पहले वाले फंदे को और बीच वाले फंदे को इस तरीके से पहले को बीच में करेंगे और बीच वाले को आगे करेंगे और तीन फंदों को दो फंदे ये हो गए और एक और तीन फंदों को इस तरीके से यहाँ पे बनाएँगे। तो इस तरीके से बनाते हुए इसको हम इसमें पूरी देखिए फली बना लेते हैं। पूरी सिलाई को इसी तरीके से बनाएँगे। देखिएगा इस तरीके से हमें यहाँ पे ये बनानी है, फली डालनी है। जैसे हमारी एक, दो, तीन, चार चार फली इसमें होनी चाहिए। तो उसी हिसाब से फंदों को डिवाइड करते हैं हम, जिससे हमारी चार फली यहाँ पे बन के आ जाएँ घटाने वाली। तो चार फली हमारी यहाँ पे बन के आ गई हैं और उल्टे तरफ़ से कुछ नहीं करना है, सिर्फ़ उल्टा उल्टा बनाना है। अब फिर से सीधे तरफ़ आ गए हैं तो पहले फंदे को हम उतारेंगे किनारे वाले को, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे यहाँ पे। जो हमारे उल्टे फंदे हैं उन उल्टे फंदों को हम इस तरीके से बनाएँगे, ठीक है। हमने पहले चार फंदे यहाँ पे उल्टे बनाए थे, अब हम तीन बना लिए हैं और तीन बनाने के बाद में जो हमारा ये फली वाला फंदा है, इससे पहले वाले फंदे को और एक बाद वाले फंदे को और ये फली का तीनों फंदों को हम फिर से एक साथ बनाएँगे। इस तरीके से उतारेंगे फंदे को, दोनों फंदों को, और जो आगे वाला फंदा है उसको बीच में करा और बीच वाले फंदे को आगे की साइड करेंगे इस तरीके से सीधा सीधा। अब इन दोनों फंदों को और ये जो पीछे वाला फंदा है फली के, इसको तीनों फंदों को यहाँ पे एक साथ इस तरीके से बना लिया। तो यहाँ पे दो फंदे घट गए, एक इधर से और एक इधर से। अब धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, फिर एक, दो, चार फंदे थे तो एक फंदा इसमें घट गया और एक फंदा इस वाली फली में घटेगा। अब धागा पीछे कर लेंगे, फिर से सेम तरीके से इसको घटाना है ये। तो इसी तरीके से घटाते हुए सभी फंदों को हम घटा देंगे। इसी तरीके से बनाते रहेंगे तब तक हमारे ये सारे फंदे घटेंगे नहीं।
तो आप किसी भी साइज़ में बनाएँगे, बनेगा सेम इसी तरीके से, सिर्फ़ फंदों का फ़र्क होगा, कम ज़्यादा का, और बनाने का तरीका यही रहेगा। ये इस तरीके से देखिए। तो दो सिलाई हमारे यहाँ पे बन गई हैं तो इस तरीके से कोने बन जाएँगे, एक, दो, तीन, चार। ये सर के ऊपर चौकोर आएगा बन के ये उल्टे तरफ़ से। कुछ नहीं करना है, सिर्फ़ इस तरीके से इसको उल्टा उल्टा ये बनाएँगे हम। तो बना लेते हैं। यहाँ पे हमारे सभी फंदे देखिएगा, ये घट गए हैं, जो फली के बीच के फंदे हैं। यहाँ पे हमारे एक, दो, तीन, चार, चारों फंदे हमारे फली वाले हैं। बाकी साइड के हमारे फंदे हैं। इन फंदों को अब हम सिलाई में डालेंगे, उसमें सॉरी सुई में। इस तरीके से धागे को हमने कट कर दिया है और सुई के अंदर धागे को डाल के इस तरीके से देखिएगा, यहाँ पे इसको इस तरीके से बंद कर देंगे। इसको यहाँ पे एक नोट लगाएँगे इस तरीके से, जिससे हमारा आगे खुले नहीं, इस तरीके से। अब जो हमारी कैप है, ठीक है, इस कैप को हम बड़े-बड़े यहाँ पे टेबल लेंगे इस तरीके से, फिर से वापस से। इस तरीके से।
अच्छे से देखिए इस तरीके से ये जब करेंगे, यहाँ पे इकट्ठा हमने कर लिया है। अब इधर वाली साइड को भी हम इसी सेम तरीके से देखिए इस तरीके से। यहाँ पे कर लिया है। अब इसको हम जो हमारा ये देखिएगा बचा है भाग, ये वाला इकट्ठा होने से इसको हम यहाँ पे बंद करके, ये हमारा फालतू धागा है, पहले इसको कट करेंगे। इस तरीके इस तरीके से सिल लेंगे, जो भी खुली रह जाएगी कैप उसको हम यहाँ पे सिल लिया है और एक नोट लगा दी इस तरीके से। अब इसको पलट के देखते हैं एक बार अच्छे से सेट हुई है या नहीं। देखिए इस तरीके से कैप यहाँ पे ये छः नंबर को देखिएगा अच्छे से आ जाएगी इस तरीके से। अब हम जैसे चोटी बनाते हैं उस तरीके से एक चोटी बनाएँगे और उस चोटी को हम यहाँ पे सिलेंगे। तो एक चोटी बना लेते हैं। दोनों ऊनों को लेंगे इस तरीके से, यहाँ पे इस तरीके से पकड़ेंगे। एक, ये हमारे दो हो गए हैं देखिए, हाँ, तीन, और ये हमारे यहाँ पे चार और ये यहाँ पे पाँच। पाँच बार हम इसको फोल्ड करने के बाद में इस तरीके से कट करेंगे और कट करके इसको हम यहाँ पे बराबर बराबर पकड़ेंगे इस तरीके से। अब जो हमारे क्या ये वाले धागे हैं, इनको भी कट करेंगे। और जैसे चोटी को गूंथते हैं सेम तरीके से इसको हम बराबर बराबर धागे करके गूंथ लेंगे इस तरीके से। या तो आप अंगूठे के अंदर इसको डाल सकते हैं इस तरीके से। पूरा मिला लेंगे अच्छे से। ये इस तरीके से। तीन भागों में हमने फंदों को करके और जैसे चोटी बनाते हैं सेम उसी तरीके से। बना लेते हैं इसको पूरा चोटी जैसा इस तरीके से। यहाँ पे हमने इस तरीके से देखिएगा चोटी को बना लिया है। अब इसको हम इस तरीके से दोनों तरफ से बांधा है, इधर से भी इधर से भी, जिससे हमारा ये खुले नहीं। इसको अब इस तरीके से मोड़ेंगे और यहाँ पे हम इसको सिल देंगे। इस तरीके से देखिए एक साइड को सिल दिया है। अब दूसरी साइड को इस तरीके से फोल्ड करके इसको भी सिल लेते हैं। यहाँ पे मिलाते हुए सिलेंगे दोनों को इस तरीके से सिल लेते हैं। इसको तो हमने सिल दिया है इस तरीके से। और यहाँ पे जो ये चोटी बची है ऊपर की साइड, इसको डबल धागा लेके सिंगल धागे से अच्छे से नहीं बन पाता, इसलिए हमने डबल धागे को लिया है। और डबल धागे को लेने के बाद में देखिए इस तरीके से यहाँ पे नोट लगा के इस तरीके से टाइट से नोट लगाएंगे इसमें।
इसको हम कट कर देंगे। इस तरीके से। अगर छोटा रखना चाहें इसको आप तो छोटा भी रख सकते हैं। इस तरीके से। ठीक है। और इस पे हम स्टोन मोती वगैरह कुछ लगा लेते हैं। यहाँ पे हमने देखिएगा, हमें सेम कलर का थोड़ा डार्क कलर है, फिरोजी ये ब्लू हो गया, पर फिरोजी में हमारा ही मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें एक स्टोन मिल गया है। इसको हमने ये जो कलंगी है उसके ऊपर फेविकॉल से चिपका दिया है। तो इस तरीके से देखिएगा हमारी ये यहाँ पे कलंगी वाली कैप बन के रेडी हो चुकी है। तो इसको बनाना बहुत ही जी, बहुत ही आसान है और बहुत ही अच्छे से बन के कम समय में तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।